एक बहुत सुंदर क्वेश्चन आया है मेरे पास और वो ये बोलता है, it is easy to handle employees who are educated. आसान है educated आदमी लोगों को हैंडल करना, but somehow difficult to handle uneducated employees, factory workers. कि जो अनएजुकेटेड होते हैं उनको हैंडल करना बहुत मुश्किल होता है। So how do we implement systems and processes with such employees and make them align with purpose and values? तो कैसे हम लोग align करें ये जो अनएजुकेटेड लोग हैं अपने पर्पस और वैल्यूज़ के साथ? पहली बात तो कंपनी में पर्पस होना चाहिए, यानी पर्पस यानी जीने का कारण। हर इंसान का सुबह उठने का कारण क्लियर होना चाहिए और वो पर्पस क्लियर होना चाहिए। जैसे हर अपना कंपनी में विजन होता है, तो ये विजन कार्ड है जिसमें हमारा कोर पर्पस लिखा है। हमारा कोर पर्पस है to provide path breaking solutions to entrepreneurs, enterprises and individuals and develop radical shift in their mindset by enabling everlasting transformation so that they can scale greater heights in a dynamic and ever-changing world of business. अब ये जो पर्पस है, हमारा ऑफिस बॉय जो पढ़ा लिखा नहीं है उसको हिंदी में बताया गया है, उसको बुक हिंदी में है या उसको गुजराती में बुक दिया गया और वो पर्पस को हिंदी गुजराती में एक्सप्लेन किया गया। तो पहली बात, जब एक आदमी अनएजुकेटेड है तो उसे उस लैंग्वेज में समझाइए जिस लैंग्वेज में वो समझ सकता है। अगर आपने इंग्लिश में लिखा है बुक, वो उसको नहीं समझ में आ रहा तो आप हिंदी में लिखिए। आप अगर इंग्लिश में बोल रहे हैं और उसको गुजराती समझ में आ रहा है तो उसको गुजराती में बोलिए। दूसरा, ऐसा कुछ नहीं है कि एजुकेटेड लोग ज़्यादा जल्दी समझते हैं और अनएजुकेटेड लोग नहीं समझते। इनफैक्ट एजुकेटेड लोगों को मीनिंग समझ में आता है और जब वो दिल को लगता है तब वो लोग करते हैं। देयरफॉर अगर मीनिंग समझ में आ गया ये अनएजुकेटेड लोगों को और दिल पे उनको लग गया कि ये हमारी भलाई के लिए है, ये हमारे फ्यूचर का इम्प्रूवमेंट के लिए, ये चीज़ें करने से हमारी लाइफ और हमारी फैमिली की लाइफ इम्प्रूव होगी, जब ये अनएजुकेटेड लोगों को मालूम पड़ेगा तब वो लोग बहुत कुछ करते हैं। मुझे याद है, दो एग्जाम्पल मुझे याद आ रहा है। एक तो मेरू टैक्सी की बात करूंगा, दूसरी कोको कोला की बात करूंगा। मुझे याद है आज से करीबन 20 साल पहले जब पहला हमको असाइनमेंट मिला था, वो था कोको कोला। जो ट्रक ड्राइवर्स होते हैं उनको रूट एजेंट बोलते थे। वो पढ़े लिखे लोग नहीं थे, वो बम्बई के और पूना के और दिल्ली के गली गली में, झोपड़पट्टी में, चाल में रहने वाले, गटर के ऊपर जो जो टेम्पररी झोपड़ा होता उसमें रहने वाले और जो चालों में रहने वाले अनएजुकेटेड लोग थे, जो ये कोको कोला का ट्रक चलाते थे, उसको रूट एजेंट बोलते थे। उसका काम था गाड़ी चलाना, और गाड़ी चला के उसका काम था गली गली में जाके प्रोविज़न स्टोर में, किराने की दुकान में, होटलों में, बार में, सब जगह जाके कोक को बेचना। एक डे में उनका कोटा होता था इतना बेचना। दूसरा, उसके बाजू में एक आदमी बैठा रहता था और वो बाजू में आदमी जो था वो क्लीनर कम डिलीवरी का आदमी था। वो माल उतारता था और चढ़ाता था, वो भी अनपढ़ गवारी था। अभी दोनों जन अनपढ़ गवार है। जब कोको कोला ने 20 साल पहले हम लोगों को हायर किया, smmart Training and Consultancy को हायर किया, तो हम लोगों को कहा कि कोक का वर्ल्ड वाइड 7 स्टेप्स है जो एक सेल्स का बंदे को फॉलो करना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल जब वो जा रहा है तो उसे बाहर का मर्चेंडाइज देखना चाहिए, अंदर का मर्चेंडाइज देखना चाहिए। वो विजी कूलर जो है जिसमें कूलर के अंदर जो कोक रखा रहता है, जहाँ पर जो पुराने कोक है उसको आगे लाना है, नया कोक को पीछे लेके जाना है ताकि पुराना माल जल्दी निकले। दूसरा, होटल वाले ने वो विजी कूलर के अंदर कोतमीर, मिर्ची, चीज़ बीज, दूध, दही सब रखा है, कोक निकाल के उसने अपना सेटिंग कर दिया है। तो ये जो 7 स्टेप प्रोसेस था कि ये 7 स्टेप्स उनको प्रैक्टिस करना है और ये जो अनपढ़ गवार लोगों को से ही कराना था। तो हमें हायर किया, तो हम लोगों ने क्या किया, ये 400-500 एक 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 डेपो में 400-500 ट्रक होते थे। तो ये 500 ट्रक ड्राइवर और एजेंट्स को बुलाया, बिठाया और एक इंस्पिरेशनल टॉक दिया कि हमें क्यों एक अच्छा, हमें क्यों ट्रांसफॉर्म होना चाहिए, हमें क्यों परिवर्तित होना चाहिए। और उसके बाद उनके सपनों के बारे में बात की हम लोगों ने, उनके बच्चों के बारे में बात किया, उनके घर के बारे में बात किया, उन कहाँ रहते हैं वो पूछा। फिर उनको सपना बिल्ड किया कि हमें वो झोपड़पट्टी से निकल के चाल में, नहीं तो चाल से निकल के बिल्डिंग में आना है। तो इसके लिए अपना सेल्स का डबल या ट्रिपल होना ज़रूरी है। अब सेल्स को डबल या ट्रिपल करने के लिए अपने पास 7 स्टेप्स हैं। ये 7 स्टेप्स के बारे में हमने बहुत ही सरल लैंग्वेज में उनको पहले बताया, फिर रोल प्लेस किया, फिर हम लोगों ने उनके साथ गेम्स खेले। तो गेम्स खेल के उनको समझ में आया कि अगर उनका प्रोडक्टिविटी बढ़ गया तो उनका सेल्स बढ़ गया, तो उनको ज़्यादा कमीशन मिलेगा। कमीशन ज़्यादा मिलने से वो अपने परिवार के लाइफ को और भी बढ़िया बना सकता है। जो बच्चे स्कूल नहीं जा रहे उनको स्कूल अब भेजा जा सकता है, जो नॉर्मल स्कूल में जा रहे हैं उसे और भी बढ़िया स्कूल में डाला जा सकता है। जब वर्कर लोगों को ये बात समझ में आती है कि आप जो मेहनत कर रहे हैं इसकी वजह से और आप अगर ट्रांसफॉर्म हुए ये स्टेप्स को फॉलो करने से आपके बच्चों को इसका परिणाम भोगने को मिलेगा। आप ट्रक ड्राइवर, कल को आपका बच्चा ट्रक ड्राइवर नहीं होवे। जब ये बात उसको समझ में आती है और ये स्टेप्स फॉलो करने से मैं मेरे बच्चे का और मैं मेरे परिवार का लाइफ को इम्प्रूव कर सकूंगा, और अपने स्टेटस को भी बढ़िया बना सकूंगा, तब ये अनएजुकेटेड लोग भी काम करते हैं। आज दूसरा जो एग्जाम्पल मुझे जो नज़र आ रहा है वो मेरू टैक्सी। अब बम्बई में रूल था, महाराष्ट्र गवर्नमेंट का रूल था कि एक काली पीली टैक्सी को रोड से निकालेंगे तो एक मेरू अलाउ करेंगे। अब ये काली पीली टैक्सी कौन चलाता था? यही भी वही लोग थे, अनपढ़ लोग थे, गवार लोग थे। वो टैक्सी चलाते थे, मारामारी करते थे कस्टमर से, मीटर फिराते थे, गलत काम करते थे, ना बोलते थे। फिर जब वो मेरू में आए और वही टैक्सी ड्राइवर जो ब्लैक एंड येलो टैक्सी चलाता था, वही मेरू ने उसको गाड़ी दिया और मेरू ने हम लोगों को हायर किया था। एक एक टैक्सी ड्राइवर को हमने जीपीएस सिस्टम क्या होता है, उसको ट्रैकिंग कैसे करने का, और ये सब चीज़ें उसको बताया। अदब से दरवाज़ा कैसे खोलने का, बंद कैसे करने का, लगेज उठा के रखने का कैसे, लगेज दरवाजे तक कैसे पहुंचाने का, पान क्यों नहीं खाने का, दारू क्यों नहीं पीने का, और झगड़ा क्यों नहीं करने का, ये सब बातें जब उस लैंग्वेज में जिस लैंग्वेज में उसको समझ में आवे, उस लैंग्वेज में जब बताया गया और इससे उनकी लाइफ कैसे सुधर सकती है, तब उनको ये बात समझ में आई। और अगर हम देखेंगे सावजी भाई ढोलकिया जो हमारे क्लाइंट है सूरत में, हरे कृष्ण डायमंड्स, HK diamonds जिसको बोलते हैं, HK exports जिसको बोलते हैं, 6000 करोड़ का कंपनी है, 8 से 10 हज़ार एम्प्लॉय है। उसमें लार्ज नंबर ऑफ पीपल तो डायमंड पॉलिशर लोग हैं। एक एक लाख रुपया, 1.5-1.5 लाख रुपया कमाते हैं वो। क्यों? सावजी भाई का विजन था कि 25,000 रुपया कमाने वाला आदमी 40,000 पे जाना चाहिए, 50,000 में जाना चाहिए, 1 लाख पे जाना चाहिए। मेरे को लास्ट टाइम मिले थे थोड़े दिन पहले, तभी उन्होंने कहा अभी मेरा हर वर्कर जो है 1 लाख से ज़्यादा कमाता है, अब मेरा एम है कि वो 1.5 लाख पे जावे। अब ये भी ऑर्डिनरी लोग ही है, ये भी कोई बहुत बड़े पढ़े लिखे या एकदम MBA BMBA करके IIT IIM करके आए हुए नहीं है। लेकिन ये जो लोग होते हैं ना अनएजुकेटेड, ये दिल से कनेक्ट होते हैं, एजुकेटेड दिमाग से कनेक्टेड होते हैं। और दिमाग में अगर बैठ गया कि मैं आगे वाले को फ़ायदा है, तो फिर वो दिमाग और दिल दोनों साथ में काम करता है डिसएंगेज होने के लिए। लेकिन जो वर्कर लोग होते हैं ना, वो दिल से ही जुड़ते हैं। उनको मान सम्मान और उनको अदब से ट्रीट करना, ये सब करेंगे तो वो लोग भी कुछ भी। थोड़े दिन पहले मेरी वाइफ फर्स्ट फ्लोर में हम रहते हैं नीचे, वो बुला रहे थे, ये सिक्योरिटी इधर आओ। तो मैं बोला यार उसका नाम रामलाल है, रामलाल जी करके बुलाओ। रामलाल करके बुलाओगे तो पहली आवाज़ में सुन लेता, सिक्योरिटी करके बोले तो नीचे बैठा है, आप ऊपर से चिल्ला रहे हो, वो सुन भी नहीं रहा, क्योंकि सिक्योरिटी तो उसका नाम नहीं है। तो ये जो दिल की बातें होती है, छोटी बातें होती है, और ये सब कनेक्ट करना पड़ता है। और इस तरह से कनेक्ट अगर करोगे तो काम बन सकता है। और एजुकेटेड अनएजुकेटेड कोई फ़र्क नहीं पड़ता, अनएजुकेटेड आदमी भी जान दे के बहुत कुछ कर सकता है लेकिन उसे वो कंपनी की पर्पस मालूम होना चाहिए और उसे वो पर्पस में जुड़वाना पड़ेगा, उसे लंबा नहीं रखना, उसे मेन स्ट्रीम में लाना, उसको लेके चलना, उसकी इम्पोर्टेंस उसको बतानी है कि माल टाइम पे पहुंचाओगे, माल को बराबर हैंडल करोगे, होटल में बराबर उसको डिस्प्ले करोगे, उससे कंपनी की कैसी छवि बढ़ती है, ब्रांड कैसे बढ़ती है, तुम्हारा ब्रांड कैसे बढ़ता है। तुम दारू नहीं पियोगे, तुम तंबाकू नहीं खाओगे, तो तुम दरवाज़ा खोलोगे बराबर, तुम जीपीएस सीखोगे, तो उससे तुम्हारा फ्यूचर में किस तरह का भलाई होगा और तुम्हारा कंसिस्टेंट लाइफ कैसे बिल्ड होगा। ये जब बात समझ में आती है तो अनपढ़ गवार या ये सब चीज़ें कोई फ़र्क नहीं करता है। लोग इस चीज़ के ऊपर बहुत काम कर सकते हैं, बिल्कुल काम कर सकते हैं। तो मेरा यही बोलना है कि उनके लैंग्वेज में समझाइए, उन्हें उन्हें अपना फ्यूचर दिखाइए, उनको ये बताइए कि किस तरह से आज आप ट्रक चला रहे हैं, कल आप एक ट्रक ड्राइवर का सुपरवाइज़र बन सकते हैं, पूरी सिटी का ट्रक ड्राइवर्स लोग आपको रिपोर्ट कर सकते हैं। उनको ग्रोथ दीजिए, उनको भी फ्यूचर बढ़ने का मौका दीजिए। और जब वो ये सब देखते हैं तो बात पढ़ाई लिखाई की नहीं है, बात पर्सनल इम्प्रूवमेंट की है। और पर्सनल इम्प्रूवमेंट से प्रोफेशनल इम्प्रूवमेंट किस तरह से होगा, जब ये बात मालूम पड़ती है तो लोग ये सब करते हैं। All the best and thank you very much.